हेलो दोस्तों, welcome to our channel learn for job. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोकसभा स्पीकर के पास कौन-कौन से पावर होते हैं, स्पीकर की सैलरी कितनी होती है, दोस्तों अब तक कितने लोग लोकसभा स्पीकर रह चुके हैं और इनके कार्यकाल में कौन-कौन से बिल पास किए गए हैं या फिर कौन-कौन से इनिशिएटिव्स लिए गए हैं, इन सभी टॉपिक के बारे में दोस्तों इस वीडियो में हम विस्तार से चर्चा करेंगे, इसलिए आप वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। इसके अलावा दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगी जिसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको मैं बता दूं, मेरे वीडियो जुड़ी अपडेट्स के लिए आप मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स को ज्वाइन एंड फॉलो कर सकते हैं। सो बिना किसी डिले के वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों लोकसभा स्पीकर संसद के निचले सदन के हेड होते हैं और इनका चुनाव नवगठित लोकसभा की पहली बैठक में ही सदस्यों के बीच में से अध्यक्ष यानी स्पीकर का चुनाव किया जाता है। दोस्तों अगर हम बात करें स्पीकर के पास कौन-कौन से पावर होते हैं तो आपको मैं बता दूं, स्पीकर ये तय करते हैं कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं और ये इनका फाइनल डिसीजन होता है। दोस्तों सदन के अंदर मर्यादा और अनुशासन बनाए रखने की जिम्मेदारी भी स्पीकर की ही होती है और अगर कोई सदन की मर्यादा तोड़ता है या फिर अनुशासन भंग करता है तो स्पीकर के पास ये अधिकार होता है कि वो किसी भी सदस्य को दंडित या निलंबित कर सकते हैं। दोस्तों स्पीकर ये तय करते हैं कि सदन की बैठक में क्या एजेंडा लिया जाना है और लोकसभा स्पीकर ही अलग-अलग तरह के प्रस्तावों जैसे अविश्वास प्रस्ताव, स्थगन प्रस्ताव और सेंसर मोशन को लाने की अनुमति देते हैं। तो आइए दोस्तों हम जान लेते हैं अब तक के सभी लोकसभा स्पीकर्स के बारे में। तो दोस्तों भारत के पहले लोकसभा स्पीकर GV mavlangkar थे। इनका पूरा नाम गणेश वासुदेव मावलंकर था। इनका जन्म 27 नवंबर 1888 को बड़ौदा में हुआ था, जिसे अब हम गुजरात के वडोदरा सिटी के नाम से जानते हैं। ये लोकसभा अध्यक्ष के पद पर दोस्तों 15 मई 1952 से लेकर अपने निधन के समय यानी कि 27 फरवरी 1956 तक रहे। दोस्तों इन्हें प्यार से दादा साहब मावलंकर के नाम से भी याद किया जाता है और इन्हें पंडित जवाहरलाल नेहरू ने लोकसभा के जनक की उपाधि से सम्मानित किया था। दोस्तों आप में से बहुत से लोग सोच रहे होंगे हमारा देश तो 1947 में आजाद हुआ, तो ये 1952 में क्यों लोकसभा स्पीकर बने, इसके पहले रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके पास थी? तो यहाँ मैं आपका ये डाउट क्लियर कर देती हूँ। दोस्तों भारत के स्वतंत्र होने पर GV mavlangkar ने 20 अगस्त 1947 को गठित एक समिति की अध्यक्षता की, जिसका कार्य संविधान सभा की संविधान निर्माणकारी भूमिका को उसकी विधायी भूमिका से अलग करना, अध्ययन करना और उसके संबंध में रिपोर्ट देना था। बाद में दोस्तों इस समिति की सिफारिश पर संविधान सभा की विधायी और संविधान निर्माणकारी भूमिकाओं को अलग-अलग कर दिया गया और यह निर्णय लिया गया कि जब यह सभा देश के विधायी निकाय के रूप में कार्य करे तो इसकी अध्यक्षता के लिए एक अध्यक्ष होना चाहिए। और फिर संविधान सभा विधायी के सत्र की अध्यक्षता के लिए 17 नवंबर 1947 को GV mavlangkar को अध्यक्ष चुन लिया गया। इसके बाद दोस्तों 26 नवंबर उन्नीस को स्वतंत्र भारत का संविधान स्वीकार किए जाने पर संविधान सभा विधायी का नाम बदलकर अंतरिम संसद यानी प्रोविजनल पार्लियामेंट किया गया। और इस प्रकार GV mavlangkar 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास से प्रथम लोकसभा के गठन होने तक यानी 1952 तक अंतरिम संसद के अध्यक्ष बने रहे। आई होप दोस्तों यहाँ आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। पहली लोकसभा गठन होने के पूर्व भी अंतरिम संसद था और इसके ये अध्यक्ष थे। दोस्तों यह भारतीय विधानमंडल के इतिहास में बहुत ही महत्वपूर्ण दौर था, क्योंकि इस अवधि के दौरान स्वतंत्र भारत के संविधान के तहत एक औपनिवेशिक संस्था से एक संप्रभुत्व संसद में ट्रांजिशन हुआ था और GV mavlangkar ने कई नए नियमों और प्रक्रियाओं को शुरू किया, जैसे कि question hour, short notice question and half an hour discussion introduce किया गया। इसके अलावा दोस्तों कमेटीज जैसे कि रूल्स कमेटी, विशेषाधिकार समिति, committee and private members bill, सभा की बैठकों से सदस्यों की अनुपस्थिति संबंधित समिति और संसद सदस्यों के वेतन और भत्तों समिति, ज्वाइंट कमेटी जैसे समितियों का भारतीय संसद में गठन GV mavlangkar के पहल पर ही किया गया था। दोस्तों इन्होंने अपने कार्यकाल के दौरान विश्व के विभिन्न भागों में अंतर संसदीय संघ और राष्ट्रमंडल संसदीय संघ के अनेक सम्मेलनों में भाग लिया। और आपको बता दें कि इन्होंने 26 अक्टूबर 1950 को लंदन में नए हाउस ऑफ कॉमन्स के उद्घाटन समारोह में भारत का प्रतिनिधित्व किया था। दोस्तों इनका निधन 27 फरवरी 1956 को हुआ। दोस्तों इनके आकस्मिक निधन के बाद second speaker and first deputy speaker M A Ayyangar थे। इनका जन्म 4 फरवरी अठारह सौ इक्यानवे को मद्रास प्रेसिडेंसी के चित्तौड़ डिस्ट्रिक्ट में हुआ था। ये दो बार लोकसभा के स्पीकर बने। पहला तो जब GV mavlangkar का कार्यकाल के दौरान निधन हो गया तो उनकी जगह पर 8 मार्च 1956 से लेकर 10 मई उन्नीस सौ सत्तावन तक स्पीकर के पद पर रहे। और इसके बाद जब 1957 में दूसरी लोकसभा का गठन हुआ तब एक बार फिर 11 मई उन्नीस सौ सत्तावन से 16 अप्रैल उन्नीस सौ बासठ तक स्पीकर रहे। दोस्तों इन्होंने विश्व की अन्य संसदों के साथ भारतीय संसद के संबंधों पर भी विशेष ध्यान दिया। इसके अलावा इन्होंने अन्य देशों और अंतर्राष्ट्रीय संसदीय संघों के सम्मेलनों में गए और कई संसदीय प्रतिनिधि मंडलों का नेतृत्व भी किया, जैसे कि 1960 में टोक्यो में हुए 49th अंतर संसदीय सम्मेलन में भारतीय संसदीय प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व किया था। आपको मैं बता दूं, डॉरी प्रोहिबिशन एक्ट 1961 यानी दहेज निषेध अधिनियम 1961 को संसद के ज्वाइंट सेशन में इन्हीं के कार्यकाल में पारित किया गया था। दोस्तों 1962 के आम चुनाव में एम ए अयंगार तीसरी बार लोकसभा के लिए चुने गए, लेकिन इन्होंने बिहार के राज्यपाल के रूप में चुने जाने के पश्चात ही अपनी सदस्यता से इस्तीफा दे दिया। और दोस्तों 1962 में अध्यक्ष पद छोड़ने पर इनकी उसी प्रकार प्रशंसा की गई जिस प्रकार 1956 में दादा साहब मावलंकर की की गई थी। दोस्तों इन्हीं दोनों प्रतिष्ठित अध्यक्षों के कारण भारत में एक strong and healthy parliament culture की नींव डाली जा सकी। दोस्तों वर्ष उन्नीस के आम चुनावों में सरदार हुकम सिंह को पटियाला संसदीय निर्वाचन क्षेत्र से सर्वसम्मति से तीसरी लोकसभा का अध्यक्ष निर्वाचित किया गया। इनका जन्म 30 अगस्त अठारह सौ पंचानवे को वर्तमान के पाकिस्तान पंजाब में हुआ था। इनका कार्यकाल 17 अप्रैल 1962 से 16 मार्च 1967 तक रहा। दोस्तों, इन्होंने अनेक महत्वपूर्ण विषयों पर हुए वाद विवाद के समय सभा की अध्यक्षता की, जैसे कि भारत पर चीनी आक्रमण के परिणाम स्वरूप पारित किए गए अनेक प्रमुख विधानों में से एक डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट यानी भारत का सुरक्षा अधिनियम भी एक था। दोस्तों, ऐसे गंभीर मुद्दों पर चर्चा के समय जिस तरीके से इन्होंने सभा की कार्यवाही का संचालन किया, उसने अध्यक्ष के रूप में इनकी गरिमा को और बढ़ा दिया। इसके अलावा दोस्तों, अध्यक्ष के रूप में इनके कार्यकाल के दौरान लोकसभा के इतिहास में पहली बार अगस्त 1963 में मंत्रिपरिषद के खिलाफ छह अविश्वास प्रस्ताव स्वीकार किया गया और उन पर चर्चा की गई। दोस्तों, इन सभी वाद विवादों में इन्होंने यह सुनिश्चित किया कि सभा में मर्यादा और अनुशासन बना रहे। और आपको मैं बता दूं, ये उस लोकसभा समिति के भी सदस्य थे जिसे अक्टूबर 1965 में पंजाबी सूबा के मामले पर कोई समाधान ढूंढने के लिए गठित किया गया था। इसके बाद दोस्तों, इन्होंने 1967 में आम चुनाव में भाग नहीं लिया और 16 मार्च 1967 को अध्यक्ष पद त्याग दिया। इनके बाद चौथे लोकसभा स्पीकर नीलम संजीव रेड्डी थे। इनका जन्म 19 मई 1913 को मद्रास प्रेसिडेंसी के इलूर में हुआ था, जो अब आंध्र प्रदेश में है। दोस्तों, लोकसभा के स्पीकर पर दो बार रहे हैं। पहली बार लोकसभा स्पीकर के पद पर ये 17 मार्च 1967 को आसीन हुए थे। दोस्तों, इनके कार्यकाल में पहली बार अविश्वास प्रस्ताव पर उसी दिन चर्चा की अनुमति प्रदान की गई जिस दिन राष्ट्रपति ने दोनों सभाओं में अभिभाषण दिया था। इसके अतिरिक्त दोस्तों, इनके अध्यक्ष काल के दौरान लोकसभा के इतिहास में तेज आवाज में नारे लगाने और सभा में पर्चा फेंकने के लिए यानी सभा की अवमानना करने के अपराध में पहली बार एक व्यक्ति को कारागार की सजा दी गई। दोस्तों, नीलम रेड्डी की अध्यक्षता के दौरान ही अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के कल्याण पर समिति की स्थापना की गई थी। दोस्तों, इन्होंने 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने के लिए स्पीकर के पद से इस्तीफा दे दिया। लेकिन दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर भारत के सभी राष्ट्रपति लिस्ट की वीडियो देखे होंगे तो आपको पता होगा ये पहली बार कैसे राष्ट्रपति के चुनाव में हार गए थे। तो इनके इस्तीफे के बाद डॉक्टर गुरदयाल सिंह ढिल्लों दो बार स्पीकर के पद पर रहे। इनका जन्म 6 अगस्त 1915 को अमृतसर में हुआ। दोस्तों, इनका कार्यकाल पहली बार नीलम संजीव रेड्डी के इस्तीफे के बाद 8 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर से 17 मार्च 1971 तक रहा और दूसरी बार 22 मार्च 1971 से लेकर 1 दिसंबर 1975 तक इस पद पर रहे। आपको मैं बता दूं, जब गुरदयाल सिंह इस पद के लिए निर्वाचित हुए तो वे उस समय तक के जितने अध्यक्ष हुए थे उनमें से सबसे कम उम्र के अध्यक्ष थे। दोस्तों, इन्होंने अक्टूबर नवंबर उन्नीस सौ उनहत्तर में नई दिल्ली में हुए फिफ्टी सेवंथ इंटर पार्लियामेंट्री कॉन्फ्रेंस की अध्यक्षता की थी। और आपको बता दें कि यह पहला अवसर था जब यह सम्मेलन भारत में हुआ था। दोस्तों, इनका यह मानना था कि कार्यपालिका को विधायिका के क्षेत्र में हस्तक्षेप करने का प्रयास नहीं करना चाहिए और ऐसा इन्होंने इसलिए कहा था क्योंकि दोस्तों 1970 में जब संसद का सत्र चल रहा था तो सरकार ने सभा को सूचित किए बिना ही कुछ वस्तुओं की कीमतों में वृद्धि कर दी थी। तो इन्होंने उस घोषणा पर प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए टिप्पणी की थी, जब संसद का सत्र चल रहा हो तो सभा को सूचित किए बिना ऐसे निर्णयों की घोषणा करना अनुचित है। दोस्तों, इन्होंने 1 दिसंबर 1975 को अध्यक्ष पद से त्यागपत्र दे दिया और उसी दिन केंद्रीय मंत्रिमंडल में नौवहन और परिवहन मंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की। तो दोस्तों, इनके इस्तीफे के बाद पांचवी लोकसभा के अध्यक्ष के रूप में बलीराम भगत को निर्वाचित किया गया। इनका जन्म 7 अक्टूबर 1922 को पटना में हुआ। इनका कार्यकाल 15 जनवरी 1976 से 25 मार्च 1977 तक रहा। दोस्तों, इन्हें उस समय अध्यक्ष चुना गया जब देश में आपातकाल लगा हुआ था और सभा का निर्धारित कार्यकाल समाप्त होने को था। इनके बाद दोस्तों, मार्च 1977 में दूसरी बार नीलम संजीव रेड्डी को छठवीं लोकसभा का निर्विरोध स्पीकर निर्वाचित किया गया और इस बार भी ये स्पीकर के पद पर कार्यकाल पूरा नहीं कर पाए और इन्होंने 13 जुलाई 1977 को स्पीकर के पद से इस्तीफा देकर भारत के राष्ट्रपति पद के लिए नामांकन पत्र भरे और देश के छठवें राष्ट्रपति बने। इनके इस्तीफे के बाद कावदूर सदानंद हेगड़े को लोकसभा स्पीकर नियुक्त किया गया। इनका जन्म 11 जून 1909 को तत्कालीन मैसूर राज्य के दक्षिण कन्नड़ जिले में हुआ था और इनका कार्यकाल 21 जुलाई 1977 से 21 जनवरी 1980 तक रहा। इनके बाद दोस्तों सातवीं लोकसभा का अध्यक्ष फिरोजपुर कंस्टिट्यूएंसी से बलराम जाखड़ को निर्वाचित किया गया। इनका जन्म 23 अगस्त 1923 को पंजाब राज्य के फिरोजपुर जिले में पंचकोसी गांव में हुआ था। दोस्तों ये लोकसभा स्पीकर के पद पर दो बार रहे। पहली बार 22 जनवरी 1980 को इनको सातवीं लोकसभा का स्पीकर निर्वाचित किया गया और 15 जनवरी 1985 तक वह इस पद पर रहे। और सेकंड टाइम सीकर निर्वाचन क्षेत्र से 16 जनवरी 1985 को फिर से आठवीं लोकसभा का स्पीकर निर्वाचित किया गया और इस पद पर 18 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी तक रहे। और इस प्रकार से दोस्तों ये सबसे लंबे समय तक यानी स्वतंत्र भारत में लगातार दो बार लोकसभा का फुल टर्म कंप्लीट करने वाले स्पीकर रहे। आप यहाँ देख सकते हैं 22 जनवरी 1980 से 18 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी तक यानी एक दशक से लगभग एक मंथ ही कम रहा था। दोस्तों इनकी सातवीं और आठवीं लोकसभा के अध्यक्ष के रूप में 10 वर्ष का लंबा कार्यकाल अनेक रूपों में अत्यंत महत्वपूर्ण था। आपको मैं बता दूं, ये एशिया के पहले ऐसे व्यक्ति थे जिन्हें वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में तीन साल के कार्यकाल के लिए राष्ट्रमंडल संसदीय संघ की कार्यकारिणी समिति का सभापति चुना गया था।
और इन पदों पर रहते हुए इन्होंने कई बैठकों की अध्यक्षता की और उनमें भाग लिया। दोस्तों, इनके कार्यकाल के दौरान ही ईयर 1985 में संसद द्वारा anti defaction law यानी दल बदल विरोधी कानून पारित किया गया और 18 मार्च 1986 से लागू किया गया। दोस्तों, इनके कार्यकाल में लोकसभा में अनेक इनोवेशंस और इनिशिएटिव्स देखने को मिले। आपको बता दें कि वर्ष उन्नीस सौ बावन के बाद पहली बार स्पीकर बलराम जाखड़ की पहल पर विचार विमर्श करने के पश्चात 1989 में उनमें अनेक परिवर्तन किए गए, जैसे कि संसद सदस्यों के लिए कंप्यूटरीकरण और ऑटोमेशन यानी स्वचालन प्रणाली की शुरुआत की गई। इन्होंने सदस्यों के हित के लिए पार्लियामेंट्री लाइब्रेरी और इसके शोध, संदर्भ और सूचना सेवाओं के विस्तार क्षेत्र में भी कार्य किए। नौवीं लोकसभा के स्पीकर दोस्तों रवि राय थे। इनका जन्म 26 नवंबर 1926 को ओडिशा के पुरी डिस्ट्रिक्ट में हुआ। इनका कार्यकाल 19 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी से 9 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे तक रहा। हालाँकि दोस्तों रवि राय अध्यक्ष पद पर अल्प अवधि के लिए ही आसीन रहे, लेकिन इन्हें बहुत सी चुनौतियों का सामना करना पड़ा था। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, इनके ही कार्यकाल में पहली बार प्रधानमंत्री वीपी सिंह द्वारा प्रस्तुत विश्वास प्रस्ताव पर उसी दिन बहस किए जाने के उपरांत स्वीकृत किए जाने का इतिहास रचा गया और 11 महीने बाद फिर से इतिहास रचा गया, जब पहली बार कोई विश्वास प्रस्ताव अस्वीकृत हुआ और जिसके परिणाम स्वरूप प्रधानमंत्री वीपी सिंह की सरकार गिर गई। इनके कार्यकाल में अन्य महत्वपूर्ण निर्णयों में से ये भी था दोस्तों, इन्होंने पहली बार भारत के राष्ट्रपति को संबोधित किए गए सुप्रीम कोर्ट के जज को पद से हटाए जाने के संबंध में प्रस्तुत किए गए प्रस्ताव की सूचना को स्वीकार किया और उन्हें हटाए जाने के संबंध में दिए गए कारणों की जांच पड़ताल के लिए एक समिति का गठन किया था। दोस्तों, अगर आपको जानना है कि ये इशू क्या था तो आप मेरे न्यू चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मैं जल्द ये टॉपिक वहां पर कवर करूंगी। आप चाहे तो डायरेक्ट हमारे चैनल learnforjob से भी जाकर यहाँ माय न्यू चैनल पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, संसद के चैम्बरों में टीवी कैमरों को किस सीमा तक प्रवेश करने की अनुमति दी जाए, इसकी शुरुआत भी स्पीकर रवि राय के कार्यकाल के दौरान की गई थी। और दोस्तों, पहली बार 20 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी को राष्ट्रपति के अभिभाषण का सीधा प्रसारण दूरदर्शन और आकाशवाणी पर किया गया था। तो दोस्तों, जनता दल में फूट के कारण इनकी लोकसभा की सदस्यता को रद्द कर दिया गया और फिर शिवराज विश्वनाथ पाटिल सर्वसम्मति से 10वीं लोकसभा के अध्यक्ष निर्वाचित हुए। इनका जन्म 12 अक्टूबर 1935 को हैदराबाद स्टेट के लातूर डिस्ट्रिक्ट में हुआ था, जो अभी महाराष्ट्र स्टेट में है। इनका कार्यकाल 10 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे से 22 मई उन्नीस सौ छियानवे तक रहा। दोस्तों, आपको अभी मैंने बताया था जो पूर्व अध्यक्ष रवि राय ने सिटिंग सुप्रीम कोर्ट के जज के लिए कमेटी का गठन किया था, वो शिवराज सिंह पाटिल के कार्यकाल के दौरान सिटिंग जज के विरुद्ध पहली बार महाभियोग के प्रस्ताव पर चर्चा की गई और बाद में उसे अस्वीकृत किया गया। दोस्तों, इनके कार्यकाल के दौरान संसदीय कार्यवाही को दूरदर्शन पर प्रसारित करने और संसदीय विषयों पर टेलीफिल्मों के निर्माण और उसके रिकॉर्डिंग डेटा को सेफ रखने की रिस्पॉन्सिबिलिटी इनके कार्यकाल में बढ़ गई। इसके अलावा दोस्तों, संसद भवन के परिसर में हमारे इतिहास के महापुरुषों की मूर्तियां और प्रतिमाएं इन्हीं के द्वारा शुरू की गई एक अन्य महत्वपूर्ण पहल थी। पी ए संगमा दोस्तों ग्यारहवें लोकसभा स्पीकर रहे। इनका जन्म 1 सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को वर्तमान में मेघालय के वेस्ट गारो हिल्स में हुआ था। इनका कार्यकाल 23 मई उन्नीस सौ छियानवे से 23 मार्च उन्नीस सौ अंठानवे तक रहा। दोस्तों, इनके कार्यकाल में भारत की स्वतंत्रता के स्वर्ण जयंती समारोह के उपलक्ष्य में 26 अगस्त से 1 सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे तक संसद के दोनों सदनों का विशेष अधिवेशन आयोजित किया गया था। नेक्स्ट स्पीकर दोस्तों जीएमसी बाल योगी, इनका पूरा नाम गंती मोहन चंद्र बाल योगी था। इन्हें दो बार लोकसभा स्पीकर निर्वाचित किया गया। इनका जन्म 1 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन को मद्रास प्रेसिडेंसी के एदुरुलंका में हुआ था, जो अब आंध्र प्रदेश में है। दोस्तों, ये पहली बार 24 मार्च उन्नीस सौ अंठानवे से 19 अक्टूबर 1999 तक इस पद पर रहे और दोबारा 22 अक्टूबर 1999 से 3 मार्च 2002 तक इस पद पर रहे। दोस्तों, इनका निधन 3 मार्च 2002 को एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में हुआ था और उस समय ये लोकसभा स्पीकर के ही पद पर थे। तो दोस्तों, इनके दुखद मृत्यु के पश्चात स्पीकर का पद कुछ समय तक वैकेंट रहा और उपाध्यक्ष पीएम सईद ने अध्यक्ष के कर्तव्यों का निर्वाह किया था। फिर 10 मई 2002 को प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने लोकसभा के नए अध्यक्ष के रूप में मनोहर जोशी के निर्वाचन की मांग करते हुए स्वयं एक प्रस्ताव पेश किया और सभा ने इसे सर्वसम्मति से स्वीकार किया और मनोहर जोशी दोस्तों लोकसभा के तेरहवें अध्यक्ष के रूप में निर्वाचित हुए। इनका जन्म 2 दिसंबर 1937 को बॉम्बे प्रेसिडेंसी के रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में हुआ और इनका कार्यकाल 10 मई 2002 से 2 जून 2004 तक रहा। इनके बाद दोस्तों चौदहवीं लोकसभा अध्यक्ष के रूप में सोमनाथ चटर्जी को सर्वसम्मति से निर्वाचित किया गया। इनका जन्म 25 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस को असम के तेजपुर टाउन में हुआ था और इनका कार्यकाल 4 जून 2004 से 31 मई 2009 तक रहा। दोस्तों, इनकी पहल पर जीरो आवर यानी शून्य काल की कार्यवाही का 5 जुलाई 2004 से सीधा प्रसारण किया जाने लगा और संसदीय कार्यवाही को अधिक व्यापक मीडिया कवरेज प्रदान करने के लिए 24 जुलाई 2006 से पूरे 24 घंटे के लिए लोकसभा का टेलीविजन चैनल शुरू किया गया। दोस्तों, पंद्रहवें और भारत की पहली महिला लोकसभा स्पीकर मीरा कुमार रही। इनका जन्म 31 मार्च 1945 को बिहार स्टेट के पटना में हुआ और इनका कार्यकाल 4 जून 2009 से 4 जून 2014 तक रहा।
इनके कार्यकाल के बाद दोस्तों सोलहवीं और दूसरी महिला लोकसभा स्पीकर रही सुमित्रा महाजन। इनका जन्म 12 अप्रैल 1943 को बॉम्बे प्रेसिडेंसी के रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट में हुआ। इनका कार्यकाल 6 जून 2014 से 17 जून 2019 तक रहा। दोस्तों, ये मध्य प्रदेश की राजनीति में ताई के नाम से फेमस हैं और आपको मैं बता दूं, ये देश की ऐसी पहली महिला सांसद हैं जो एक ही स्थान से यानी इंदौर से लगातार आठ बार चुनाव जीती। इन्होंने दोस्तों अपने अध्यक्ष कार्यकाल के दौरान 2015 में कांग्रेस के 25 सदस्यों को गंभीर अव्यवस्था पैदा करने और सदन की कार्यवाही में लगातार बाधा डालने के लिए पाँच दिनों के लिए निलंबित कर दिया था। और इसके अलावा आपको मैं इनके बारे में बता दूं, इन्हें 2021 में भारत के तीसरे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। दोस्तों, लोकसभा के सत्रहवें और वर्तमान अध्यक्ष om birla हैं। इनका जन्म 23 नवंबर उन्नीस सौ बासठ को राजस्थान के कोटा में हुआ। और दोस्तों, ये कोटा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र से सत्रहवीं लोकसभा के लिए 19 जून 2019 को निर्वाचित हुए हैं। दोस्तों, अब हम जान लेते हैं स्पीकर की सैलरी के बारे में। तो आपको मैं बता दूं, स्पीकर की सैलरी लगभग 2.5 लाख पर मंथ होती है। दोस्तों, अब आप मुझे इन क्वेश्चन का आंसर बताइए। फर्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा के अध्यक्ष को शपथ कौन दिलाता है? ऑप्शंस हैं भारत के राष्ट्रपति, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश, लोकसभा के वरिष्ठतम सदस्य या इनमें से कोई नहीं। और सेकंड क्वेश्चन है दोस्तों, लोकसभा अध्यक्ष अपना इस्तीफा किसको सौंपते हैं? क्या ये भारत के राष्ट्रपति को सौंपते हैं या लोकसभा के उपाध्यक्ष? थर्ड ऑप्शन है भारत के मुख्य न्यायाधीश या फिर भारत के प्रधानमंत्री को। तो दोस्तों, इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। और आपको मैं बता दूं, अगर इस वीडियो पर 5000 लाइक्स आते हैं तो लोकसभा से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं उसको मैं कवर करूंगी और वहां आपको इन क्वेश्चंस का भी आंसर पता चल जाएगा। तो इसलिए दोस्तों, वीडियो को लाइक और ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर कीजिएगा और आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल learnforjob को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।